पब्लिक टीवी आपकी आवाद पब्लिक का प्रेशर रहना गयाद अबने पर्याद ताइंग जेने के बाद भारी भी इन लिमिकेशन में आपकी पुरा बता दिया था पब्लिक का प्रेशर रहना गया गया कर वाई में आपको बता दू कि मुरादाबाद स्मार्ट सिटी लिमिटेड के द्वारा शेहर में दो मैत्वा गंशी पर कारी किया जाना है काफी बड़े प्रोजेक्ट्स हैं पहला प्रोजेक्ट है रेट्रो फिटिंग ओफ कूल मार्केट एरिया और दूसरा है डवलपमेंट ओफ स्मार्ट रोड नेटवर्क्स इसी के तहट आज लगबग आदे शेहर का ब्रवन कमिशनर सर के साथ में पूरी टीम ने किया है और आज हम यह देखने की कोशिश कर रहे हैं कि वह कौन से कारण है जिनके बज़े से यह प्रोजेक्ट की विलमबित है इसी करम में आज यह देखा गया है कि जो ओल्ड मार्केट एरिया है इस एरिया में हमारी जो ओवरहेड इलेक्रिक वायर्स है जो हाइडल का अपना नेटवर्क है उसके स्टेंग्टन किया जाने में और ओवरहेड यूटिलिटीज की ग्राउंडिंग करने में क्या-क्या परिशानिया आ रहे है इस संबंद में संबंदित काईड़ाई संस्थाओं और उनके वेंडर्स को भी यहां बुलाया गया था ऐसी हाइडल साब एसीओ साब चीफ इंगिरियर स्मार्ट सेटी पूरी टीम साथ में हैं और हम जल्दी से जल्दी यह प्रयास कर रहे हैं कि जो भी कटनाईया हैं उनका प्रतेक स्तर से निराकरन जल्दी से जल्दी किया जाए ताकि प्रोजेक्ट अपने समय से पूरा हो सके सर बरसात का सीजन आने माला है उसके लिए चाहिए है निश्चित रूप से इसी बरसात के द्रश्चिकत देखिए अभी इस बाजार के छेत्र में नालों की सपाई का कारी भी किया जाना है और यूपी आरेनन जो कि इस रेट्रोफिटिंग प्रोजेक्ट पर खाम कर रही है उसको ही इस बार नालों की सपाई का जिम्मा धिया घा इसमें सलैप को बी तोड़े जाने है नालों की सपाई ओनी है इस कार्य को किस तरह से किया जाय जिससे बाजारवार्श्यों को कम से-कम परिशानी हो और समय से हम इस प्रोजेक्क को पूरा कर पाए इसी पर मंतन कर्ם करने के लिए 20 जून तक की डेडलाइन दी गई है हालांकि एजेंसी द्वारा अपनी कुछ विवारी कटनाईयां बताते हुए अत्रिक्त समय की मांग की गई है अभी इस संबंद में एक बैठक के मात्यम से समय सीमा त्या की जाने है चल्दी आपको बताते हैं पब्लिक टीवी आपकी अबाद